Hello friends, welcome to our channel Crypto with Vishal. आज का दिन गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बहुत इंपॉर्टेंट crypto का बिल यूएस में आज पास हुआ है। इसके अलावा आज एक और इवनिंग तक बड़ा अपडेट हमारे सामने आने वाला है जो crypto करेंसी मार्केट को आज के दिन बहुत ज्यादा वॉलेटाइल कर सकता है। क्या है वो, उसके बारे में आज के वीडियो में बात करेंगे और बात करेंगे ईगो टोकन के बारे में। सबसे पहले चलते हैं crypto एनालिस्ट पे। मार्केट कैप 0.5% डाउन, वॉल्यूम के बारे में बात करेंगे 19% डाउन, इन्फो का कोई डेटा नहीं है। फियर एंड ग्रीड इंडेक्स अभी भी एक्सट्रीम ग्रीड में है, कल से हम एक्सट्रीम ग्रीड में ही हैं। पिछले एक घंटे के सेंटीमेंट है सेल की तरफ। हीट मैप अगर आप देखेंगे तो मिक्स रिएक्शन देखने को मिल रहा है। बीटीसी 0.58% डाउन, इथीरियम 0.33% डाउन यहाँ पे चल रहा है। बिटकॉइन की बात करेंगे गाइस, जब ये वीडियो बना रहा हूं मैं, बिटकॉइन का प्राइस है 69,396 और अगर हम लोग देखेंगे तो जो हमारा एक सपोर्ट जोन था, जो एक टाइम पे रेजिस्टेंस जोन की बात करते थे, वो यहाँ पे करंटली सपोर्ट जोन बना हुआ है 69,300 का। लेकिन बार बार अगर एक सपोर्ट जोन टेस्ट होता है तो वो टूट सकता है, थोड़ा कमजोर हो जाता है, तो उसी कंडीशन पे हम लोग अभी यहाँ पे चल रहे हैं। एक बड़ा अपडेट आज इस सपोर्ट जोन को बनाए रखेगा, पर अगर कुछ नेगेटिव अपडेट आ गया तो ये जो सपोर्ट जोन है हमारा उससे टूट सकता है। और अगर ये टूटता है तो इमीडिएट सपोर्ट है हमारे पास 67,000 पे, और अगर वो भी टूटा तो हमारे पास है करेंटली यहाँ पे 64,000 पे सपोर्ट। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो जो सबसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है हमारे पास फिलहाल 73,400 का, जो बिटकॉइन ने लास्ट अपना अभी रिसेंटली ऑल टाइम हाई यहाँ पे बनाया है। इंपॉर्टेंट क्या है जो डिपेंड करेगा कि ये सपोर्ट बना रहेगा नहीं रहेगा 69,000 का, वो है आज से स्टार्ट होने वाला है इथीरियम स्पॉट ईटीएफ के ऊपर डेडलाइंस। तो आज फाइनली पता चलेगा क्या होने वाला है, क्या एसईसी अप्रूव करने वाला है। थोड़े दिन पहले तक यही था कि चांसेस नहीं है इथीरियम ईटीएफ के अप्रूव होने के, पर सडनली चीजें चेंज हो गई हैं, एक्सचेंजेस अपने फॉर्म्स जो भरने की स्पीड है उसको एक्सेलरेट कर दिया और आज से हमें यह पता चलेगा। तो अगर कुछ पॉजिटिव मूव आया तो बिटकॉइन का सपोर्ट यहाँ कंफर्म हो सकता है, भले ही स्पॉट ईटीएफ जो ईटीएफ है वो इथीरियम का अप्रूव हो रहा है, लेकिन अगर कुछ नेगेटिव आया तो बिटकॉइन के प्राइस पे हमें डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। इसमें एक चीज और भी हो सकती है कि बिटकॉइन स्पॉट ईटीएफ का जो ईटीएफ है वहां से फंड निकल के भी हो सकता है इथीरियम ईटीएफ पे चला जाए। अगर इथीरियम का ईटीएफ यहाँ पे अप्रूव होता है तो बीटीसी पे आपको आज थोड़ा सा डाउनफॉल इस वजह से देखने को मिल सकता है। अप्रूव होगा नहीं होगा टेलीग्राम पे मैं आप लोगों को क्विकली बता दूंगा, जैसे ही आएगा अपडेट, वीडियो बनाने की जरूरत पड़ेगी तो उसको भी हम लोग वीडियो पे डिस्कस कर लेंगे। इसके अलावा बात करें क्या चल रहा है ईटीएफ फ्रंट से, अगर हम देखें बिटकॉइन के तो ग्रे स्केल की तरफ से सेलिंग हुई है, पर ब्लैक रॉक फिडेलिटी दोनों ने अच्छी मात्रा में बाई करा है। ओवरऑल नेट पॉजिटिव है। टोटल 2211 बीटीसी यहां पे बाय करे गए हैं।
इसके अलावा बात करेंगे ईगो टोकन की, तो लास्ट टाइम अगर आपको याद होगा तो जब हम लोगों ने ईगो में एंट्री ली थी वहां से ईगो ने बहुत जबरदस्त रैली हम लोगों को दी थी। हम लोगों ने नियर अबाउट इस लेवल पे ईगो को लिया था और यहां से मात्र एक दिन के अंदर ही, क्योंकि ये फोर आवर कैंडल है, एक दिन के अंदर ही 48% का ईगो ने पंप दे दिया था। हम लोगों ने प्रॉफिट वहां पे बुक कर लिया था। तो अगर आप करंटली देखेंगे तो ईगो फिर से अप-, हमारा जो सपोर्ट जोन था उसको तोड़ने की यहां पे कोशिश कर रहा है। तो अगर ये सपोर्ट जोन कंफर्म होता है फिर से और ये एरिया से ईगो ऊपर निकलता है तो इस बार आप फिर से ईगो से एक बड़ी रैली की उम्मीद कर सकते हैं। लास्ट टाइम जो मेरी पर्सनल एक्सपेक्टेशन थी वो 0.58 तक की थी, 0.058 तक की, खैर वहां पे नहीं गया, पर इस बार मैं उम्मीद कर रहा हूं फिर से 50% का पंप अगर ये एरिया ब्रेक होता है यहां से तो ईगो ले सकता है। इसके अलावा कुछ एक इंपॉर्टेंट अपडेट भी है। एपीवाई का जो इनका 2000% एपीवाई का था वो ऑलरेडी प्लान यहाँ पे स्टेकिंग का लॉन्च हो चुका है। एक और अपडेट आ रहा है अभी इनका, वो ये है कि किसी मेजर टीयर वन एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट हो सकता है। करंटली बायबिट, MEXC, KuCoin, Bitget, BingX, BitMart और पैनकेक स्वैप के ऊपर लिस्ट है। इसमें बड़े एक्सचेंजेस की जो अभी कमी है वो है यहाँ पे बाइनेंस और कॉइनबेस। तो अगर ये लिस्टिंग होती है टीयर वन एक्सचेंज की तो कुछ बड़ा रैली होती हुई देखने को मिल सकती है। इसके अलावा इनकी वेबसाइट भी रिवैम्प होने वाली है कुछ एक्साइटिंग फीचर के साथ। एक और चीज मुझे नहीं पता थी, इसको हम लोगों ने ऐड नहीं किया है, कंसेंस बैक्ड बाय कंसेंसस है यहाँ से, तो उस वजह से क्रेडिबिलिटी इसकी थोड़ी बढ़ जाती है। तो एरिया थोड़ा ध्यान रखिएगा, अगर ये एरिया ब्रेक होता है जिसको अभी तोड़ने की लगभग कोशिश कर रहा है होता है, तो यहां से एक बड़ी रैली आपको ईगो के प्राइस में देखने को मिल सकती है। और लॉन्ग टर्म के लिए भी आप इसको अपने पोर्टफोलियो में अगर रखना चाहें तो यहाँ पे रख सकते हैं, जब भी हमें ये अपने सपोर्ट जोन पे दिखता है, क्योंकि लास्ट टाइम भी सपोर्ट जोन से किसने अच्छी रैली दिखाई थी और इस बार भी उसी जगह पे ईगो ऑलरेडी चल रहा है। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से हमने बात करी थी कि वो बिटकॉइन को, सॉरी crypto को एक्सेप्ट करने की बात कर रहे हैं एज अ डोनेशन मोड, तो वो उन्होंने अपनी वेबसाइट में ऑप्शन डाल दिया हुआ है। अब कोई भी अगर crypto के थ्रू इनको डोनेट करना चाहता है तो वो यहाँ पे डोनेट कर सकता है। बात करते हैं बड़ा अपडेट यहाँ पे यूएस की तरफ से, तो यूएस का फिट 21, FIT 21 जो बिल था वो पास हो गया है। क्या इस एक्ट में इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसको एक बार यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। तो मैंने कुछ नोट्स मेरे बनाए हुए हैं तो वो आपको बेसिकली बता रहा हूं यहाँ पे। तो इसमें ये चीज के बारे में डिस्कस हुआ था कि यूएस में किस तरीके से crypto को रेगुलेट यहाँ पे किया जाएगा। तो रेगुलेट दो तरीके से किया जा रहा है, एक चीज को एसईसी देखेगी और एक चीज को सीएफटीसी यहाँ पे देखने वाला था। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। तो इसमें इनका ये बोलना था अभी तक कि जितनी भी या तो ब्लॉकचेन के ऊपर बात करें, डाओ के ऊपर बात करें, किसी टोकन के ऊपर बात करें, अगर किसी इंडिविजुअल की उसके ऊपर 20% से ज्यादा कंट्रोल है, एग्जाम्पल किसी डाओ पे वोटिंग के राइट्स किसी एक जने के पास 20% से ज्यादा है, किसी टोकन की एक किसी टोकन की सप्लाई किसी एक जने के पास 20% से ज्यादा है, तो ये नहीं होनी चाहिए। बिल में ये चीज लिखी गई थी कि अगर इससे ज्यादा होगी तो उसको एसईसी कंट्रोल करेगा और अगर उससे कम होगी तो इसको सीएफटीसी कंट्रोल करेगा और 20% से कम ही यहां पे होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। एसईसी जब भी crypto की बात होती थी तो वो बिटकॉइन को छोड़ के सबको एज अ सिक्योरिटी बात करता था, लेकिन अगर किसी crypto की जो कंट्रोल है वो 20% से कम के ऊपर है तो एसईसी जो हर बात पे सिक्योरिटी सिक्योरिटी बोलता था वो यहां पे नहीं बोल पाएगा। ये बिल पास हो गया है। तो अब बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा कि वो प्रोजेक्ट्स, वो टोकन, वो डाओ जहां पे किसी एक के हाथ में 20% से ज्यादा कंट्रोल था, उनका यहां पे क्या होने वाला है। जैसे इथीरियम की बात करें वहां पे ऐसा नहीं है, तो वो इथीरियम को जो एज अ सिक्योरिटी बोलती थी एसईसी और जिस वजह से रिजेक्ट करने के बारे में बात करती थी ईटीएफ उसका, वो सब चीजों पे इस वजह से इंपैक्ट पड़ेगा। और अगर इथीरियम का ईटीएफ अप्रूव हो जाता है तो हमारे सामने बहुत सारे और ईटीएफ भी आते हुए देखने को मिलेंगे, जिसमें हम लोगों ने सोलाना के बारे में बात करी है, एक्सआरपी के बारे में बात करी है, वो सारे रास्ते भी आने वाले टाइम में आपको खुलते हुए देखने को मिल जाएंगे अगर आज इथीरियम का ईटीएफ अप्रूव होता है तो। एक और चीज कल भी मैंने बार-बार बोली थी, आज भी इस चीज के बारे में बोल रहा हूं कि ईटीएफ की ट्रेडिंग स्टार्ट नहीं होने वाली इथीरियम की, उसमें टाइम है, तो हो सकता है यहां से इथीरियम का प्राइस एकदम से पंप हो, ट्रेडिंग कुछ होगी नहीं, तो उसके बाद प्राइस नीचे आता हुआ देखने को मिले। तो अगर शॉर्ट या लॉन्ग पोजीशन इथीरियम में ओपन करने वाले हो तो उसमें लिवरेज का ध्यान रखिएगा और स्टॉप लॉस लेके चलिएगा, क्योंकि कभी भी कहीं भी कुछ नेगेटिव अपडेट हो सकता है, क्योंकि सडनली सब पॉजिटिव हो गया इथीरियम अपडेट के लिए, कहीं ऐसा ना हो जाए पर एसईसी उसको फिर से पोस्टपोन कर दे थोड़े टाइम के लिए, तो नेगेटिव इंपैक्ट उसका पड़ता हुआ देखने को मिल सकता है। इस चीज के बारे में आज के दिन ध्यान रखिएगा। तो ये था हमारा आज का वीडियो रिगार्डिंग मार्केट में क्या चल रहा है। कुछ और इंपॉर्टेंट अपडेट रहा उसको टेलीग्राम पे डिस्कस करेंगे, जिसके लिए टेलीग्राम को आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया जरूर ज्वाइन करिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.